Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope safe and sound होंगे और अपनी weightloss की जर्नी मेरे साथ आप शेयर कर सकते हैं कमेंट डाउन में कि आपको मेरे डाइट प्लान्स कैसे लगते हैं, कितना आपको मोटिवेट रखते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी फुल डे का diet plan, प्लस मैं अपना skin care routine, जो मेरा current original skin care routine है, मेरी स्किन काफ़ी ख़राब हो गई थी, काफ़ी एक्नेज होने लग गए थे, तो उसको भी मैंने ठीक किया है सेम skin care routine करके। और साथ में मैं क्या डाइट फॉलो कर रही हूँ ये भी आपके स्किन केयर का ही पार्ट होता है, तो ये सारी चीज़ें आप देखेंगे इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मॉर्निंग की शुरुआत करते हैं मॉर्निंग वॉक से। तो लगभग वन आवर का मॉर्निंग वॉक मैं करती हूँ डेली। कभी कभार ऐसा होता है कि स्किप हो जाता है, अदरवाइज़ मैं रूटीन में करती हूँ। मॉर्निंग नहीं होता तो इवनिंग में करती हूँ, बट करती हूँ। Then thirty minutes का एक्सरसाइज करती हूँ, detox water लेती हूँ। detox water की रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, जिसमें मैंने अमेजिंग से detox water शेयर किया है। घर आने के बाद ब्रेकफास्ट के पहले डिटॉक्स स्मूदी बनाते हैं, that is beetroot carrot cucumber smoothie है, जो कि बहुत टेस्टी लगती है और फिलिंग भी होती है। ब्रेकफास्ट के पहले अगर आपने एक कप पी लिया ना भर के, तो आपका जो ब्रेकफास्ट है ना वो थोड़ा सा कम हो जाता है, पोर्शन कंट्रोल आप इजीली कर सकते हो। तो और इसके साथ साथ आप इस पर थोड़े से अगर नट्स या फिर कोई सीड्स डालना चाहते हो तो वो और भी बेनिफिट देगा आपको। तो बस मैंने ब्रेकफास्ट के पहले ये कर लिया है और ये मैंने पिया है एक्सरसाइज के बाद। Then uh, बन रहा था ब्रेकफास्ट, तो ब्रेकफास्ट में मैंने पनीर सैंडविचेस बनाए थे। तो फटाफट छोटी सी कढ़ाई है, मैंने अपने लिए uh, पनीर को थोड़ा सा वेजिटेबल में सौटे कर लिया है। uh, मेरे हस्बैंड और बेटे ने ऑमलेट खाया था और मैं एग्स नहीं खाती हूँ, तो मैंने अपने लिए पनीर सैंडविच बना लिया था। ब्रेड को ग्रिल कर लिया है, ये मल्टीग्रेन ब्रेड है और इसमें पनीर की स्टफिंग भर के सिर्फ दो ब्रेड स्लाइस का जो सैंडविच आप अच्छे से खा सकते हैं। तो ये आपका प्रोटीन पैक्ड सैंडविच तैयार है। और मॉर्निंग में जो ब्रेकफास्ट है वो आपको स्किप नहीं करना है और टेन और नाइन थर्टी के पहले आप अपना ब्रेकफास्ट कंप्लीट कर लीजिए।
तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं शेयर करने जा रही हूँ आज आपको आ, मेरा जो skin care original skin care routine है वो मैं शेयर करूँगी और उसके साथ साथ कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो मैंने अमेज़ोन से ख़रीदे हैं वो भी मैं शेयर करूँगी। और ये प्रोडक्ट्स मैं पहले से यूज़ कर रही हूँ, बहुत हद तक मैंने अपने स्किन को इन्हीं प्रोडक्ट्स को यूज़ करके ठीक किया है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम घर के बनी हुई चीज़ें जैसे घरेलू नुस्खे से नहीं ठीक कर पाते, स्पेशली आफ्टर थर्टीज़। थर्टीज़ के एज के बाद फाइन लाइन्स, एंटी एजिंग की प्रॉब्लम या फिर हाइपर पिगमेंटेशन, जो दाग धब्बे हमारे फेस पे रहते हैं, और अगर आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम है, एक्ने की प्रॉब्लम है, तो वो आपके स्किन को और भी वर्स्ट बना देते हैं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अगर आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट चाहिए तो हम पार्लर्स या डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाके महंगे महंगे ट्रीटमेंट्स करवाते हैं। कई हद तक हमारी सोल्यूशन तब भी सॉल्व नहीं होती है।
बट मैंने कुछ चीज़ें हैं जो मैंने कॉम्बिनेशन में यूज़ किया है और मेरे स्किन पे इफ़ेक्टिवली काम वर्क किया है, अच्छा रिजल्ट दिया है, इसलिए सोचा आप लोग के साथ भी शेयर कर लूँ। और इसको कैसे मैं यूज़ करती हूँ ये सारी चीज़ें मैं डिटेल में बताऊँगी। और जो लिंक है इन प्रोडक्ट्स का, जो भी मैं प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ अपने स्किन में, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और इनके प्राइस कहीं आपको स्क्रीन पे शो हो जाएगा। साथ में आपको मैं ये भी डिस्क्लेमर देना चाहूँगी कि ये सारे प्रोडक्ट्स मेरे स्किन पे इफेक्टिवली यूज़ किए हैं और रिज़ल्ट मिला है, बट इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि आपके स्किन पे भी उसी तरीके का वर्क करे। बट हाँ, ये एक एक्सपीरियंस मैं शेयर करना चाह रही थी तो मैं शेयर कर रही हूँ। साथ ही साथ इन स्किन प्रोडक्ट्स के साथ साथ मैंने अच्छा खासा डाइट भी लिया है, प्रोटीन फुल वाला डाइट है, फाइबर है, मिनरल्स है, सारे विटामिन्स है, वो भरपूर मात्रा में मैक्रो न्यूट्रिएंट्स वाले डाइट भी लिया है, खूब सारा पानी पीती हूँ, तो वो सारे चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन होता है ना वो ज़रूर हेल्प करता है। लेकिन फ़िलहाल ये जो प्रोडक्ट है वो मुझे आपको स्क्रीन पे एक पिक्चर दिख रही होगी, उस कंडीशन से इस कंडीशन में लाने में बहुत हेल्प करी है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो हमें फेस क्लीन करने के बाद टोन करना है, टोनर को यूज़ करना है। तो मैं जो यहाँ पे टोनर यूज़ कर रही हूँ वो है मिनिमलिस्टिक का P H A three percent biotic toner and it is dermatology tested toner. ये आपके स्किन पोर्स को टाइट रखता है, हाइड्रेटिंग रखता है, स्किन को पीएच बैलेंस मेंटेन रखता है, क्योंकि जब हम चेहरा क्लीन करते हैं तो बहुत सारे जो एसेंशियल ऑयल्स जो रहते हैं हमारे फेस के वो भी रिमूव हो जाते हैं, जिसके कारण हमारे स्किन में ब्रेकआउट्स हो जाते हैं, ड्राइनेस ज़्यादा आ जाती है, भी डेड सेल्स वगैरह है वो सारे रिमूव हो जाएंगी। तो सेकेंड जो स्टेप है वो है टोनर। तो ये मिनिमलिस्टिक का जो टोनर है वो मेरे स्किन पे बहुत अच्छे से वर्क करता है। जो स्किन रहती है वो काफ़ी सॉफ्ट और सपल हो जाती है। और इसके बाद मैं यूज़ करूँगी सीरम, वो मैं आपको बताती हूँ। तो ये है वो टोनर जो मैं यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी इफ़ेक्टिव है। इसका जो प्राइस है वो कहीं आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा और इसकी जो परचेसिंग लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप सेकेंड प्रोसेस बिल्कुल स्किप ना करें, क्लिनजर के बाद टोनर ज़रूर यूज़ करें। ओके, जो थर्ड स्टेप रहता है आपके रूटीन का आफ्टर टोनर, आप वो यूज़ करते हो मॉइस्चराइज़र, इजंट it. But यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, हम यहाँ पे स्पेशल केयर कर रहे हैं, हम अपने स्किन को ट्रीट भी कर रहे हैं, ठीक है। तो आप मॉइस्चराइज़र से पहले जो चीज़ यूज़ करेंगे दैट इज़ सीरम. तो आजकल जो सीरम चल रहा है दैट इज़ नाइसिनामाइड सीरम है, मिनिमलिस्टिक का niacinamide ten percent plus zinc serum है। इसको आफ्टर टोनर आप इसको अप्लाई करेंगे, देन उसके बाद मॉइस्चराइज़र अप्लाई करेंगे और उसके बाद सन ब्लॉक या सनस्क्रीन अप्लाई करना बहुत ज़रूरी है। जितनी भी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ उसमें लास्ट में आपको सनस्क्रीन अप्लाई करना बहुत ज़रूरी है। मैं कौन सा यूज़ करती हूँ वो मैं आपको बताऊँगी, बट फिलहाल मैं मिनिमलिस्टिक का जो सीरम है नाइसिनामाइड टेन परसेंट प्लस जिंक ये यूज़ करती हूँ। ये मेरे स्किन पे बहुत अच्छे से वर्क करता है और इसके कुछ drops means two to three drops आपको डेली जब आप स्किन केयर कर रहे हैं आफ्टर टोनर आपको अप्लाई करना है। कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में आता है, तो टू टू थ्री ड्रॉप्स दे दीजिए और इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसका एक ऑल्टरनेटिव ये है जैसे कि ये यूज़ कर सकते हैं आप टोनर के बाद, और सेकेंड ऑप्शन है विटामिन सी का सीरम, ठीक है। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का, आप चाहे तो प्लम का भी यूज़ कर सकते हो, उसका भी विटामिन सी बहुत अच्छा रहता है। तो मैं यहाँ पे गुड वाइब्स का vitamin C plus B three serum use कर रही हूँ। ये आपके फेस को बहुत ही जल्दी रिपेयर करता है। अगर पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट्स, एक्ने या ब्रेकआउट्स हो रहे हैं या छोटे-छोटे बम्प्स होते हैं ना, वो म्यूकस वाले बम्प्स अगर होते हैं, ऑयल ज़्यादा निकलता है, तो इसके लिए ये सारे जो ट्रीटमेंट्स है ये बहुत ज़रूरी है आफ्टर थर्टी की एज में। तो ये अगर आपने अभी तक स्टार्ट नहीं किया तो आप ज़रूर से स्टार्ट कर लीजिए। तो नाइसिनामाइड तो आजकल काफ़ी फेमस है। पहले ये सारी चीज़ें हमको स्पेशली डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाके ट्रीटमेंट लेना पड़ता था, बट आजकल ये सेफ़ है एंड डर्मेटोलॉजिस्ट टेस्टेड है कि आप अपने घर पे इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। और इसको किस तरीके से यूज़ करना है बस वो ध्यान रखना है। एक प्रोसीजर होता है, जो भी आप चीज़ें यूज़ करते हैं, मैं सबसे पहले आपको बता देती हूँ, आपको थिनेस्ट टू थिकेस्ट यूज़ करना है। जो भी प्रोडक्ट है जो थिन होता है, वाटर कंसिस्टेंसी का होता है, पहले उसे यूज़ करना है और ऑयल बेस्ड को आपको लास्ट में यूज़ करना है। अगर आप ऑयल बेस्ड पहले यूज़ कर लेंगे तो आपके पोर्स सारे कवर हो जाएंगे, ढक जाएंगे, तो उसके बाद जो प्रोडक्ट आप लगाओगे वो अप्लाई नहीं होगा, इफेक्ट नहीं करेगा आपके फेस पे। तो ये वाटर बेस्ड है, लिक्विड बेस्ड है, तो पहले आपको ये थिन कंसिस्टेंसी वाला यूज़ करना है। तो ये सीरम है, ये मैं दोनों यूज़ करती हूँ। तो ये मैं डे टाइम में बेसिकली यूज़ कर लेती हूँ। अगर ये मैं इसको डे टाइम में जिसको यूज़ करती हूँ विटामिन सी, तो इसको नाइट टाइम रूटीन में यूज़ कर लेती हूँ, मतलब ऑल्टरनेट इसमें यूज़ कर सकते हो। और है तो मैं क्या करती हूँ कि डे टाइम में नाइसिनामाइड प्लस जिंक यूज़ कर लेती हूँ, और उसके बाद जब मैं नाइट टाइम रूटीन करती हूँ तो टोनिंग टोनिंग के बाद मैं विटामिन सी लगा लेती हूँ, देन मॉइस्चराइज़र या नाइट क्रीम लगा के उसको फिनिश ऑफ करती हूँ। तो ये थे दो प्रोडक्ट, मिनिमलिस्टिक और गुड वाइब्स का vitamin C plus B three. तो इन दोनों के प्राइस भी आपको कहीं स्क्रीन पे शो हो रहे होंगे और इनके जो लिंक्स है ना वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आई होप जितना मैं समझा रही हूँ skin care routine से रिलेटेड आप समझ पा रहे हो और आपके लिए काफ़ी ईजी हो रहा होगा। ओके, अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो है मॉइस्चराइज़र या मॉइस्चराइज़ करना अपने फेस को। तो आपको आपके फेस पे जो भी सूट करता है आपके स्किन टाइप के हिसाब से आपको वो मॉइस्चराइज़र यूज़ करना है। मैं यूज़ करती हूँ मामा अर्थ का दिस फेस क्रीम, जिसमें vitamin C and S P F भी है। तो ये मुझे लंबे टाइम तक मेरे स्किन को हाइड्रेट रखता है। मैं मॉर्निंग एंड नाइट दोनों रूटीन करती हूँ और सूट भी करता है, इसलिए मैं ये यूज़ करती हूँ। तो ये इस तरीके के पंप फॉर्म में आता है। और मामा अर्थ का।
फेस क्रीम अप्लाई करना चाहते हो ज़रूर डेफिनेटली एक बार ट्राई ज़रूर करना। अगर आपकी skin normal to oily skin है तो ये आपको बहुत अच्छे से वर्क करेगा। तो इसका जो प्राइस है वो कहीं मैं स्क्रीन पे शो कर दूँगी और इसका भी परचेसिंग लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो फटाफट जाके आप अपने skin care routine की शॉपिंग कर सकते हैं। गाइस वैलेंटाइंस डे आ रहा है तो अपने स्किन को अच्छा बनाइए, ताकि अगर स्किन अच्छी रहेगी उसके ऊपर आप मेकअप करेंगे ना तो वो मेकअप भी खिल कर आएगा। तो चलिए अब मूव करते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ। स्टेप है आपके skin care routine का, that is sun block या सनस्क्रीन। तो मैं जो सनस्क्रीन यूज़ करती हूँ वो है ये, that is Neutrogena का ultra sheer dry touch sun block, जिसका 50 एस पी एफ है और ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग है और वाटर रेजिस्टेंस है। एक बार आप इसको अपने फेस पे लगाएंगे ना तो अक्सर क्या होता है जब हम सनस्क्रीन लगाते हैं तो हमारी स्किन बहुत चिपचिपी सी हो जाती है, बट ये ऐसा नहीं है, ये वाटर बेस्ड है तो ये आपके स्किन को बिल्कुल भी ऑयली या चिपचिपा नहीं रखेगा, ड्राई रखेगा और बहुत ही स्मूथ स्किन रखेगा। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव और मैं बोलूँगी इसको ज़रूर रिकमेंड करूँगी कि अगर आप सनस्क्रीन कोई ढूंढ रहे हैं, अगर चाहते हैं कि कोई आपको रिकमेंड करे तो ये, ये न्यूट्रोजेना का अल्ट्रा शेयर ये वाला आप सन ब्लॉक ज़रूर यूज़ करिएगा, जिसका 50 एस पी एफ है। बाहर जाए ना जाए, विंटर्स है समर्स है, आपको सनस्क्रीन डे टाइम पे अपने स्किन रूटीन में ज़रूर शामिल करना है। तो इसका भी प्राइस कहीं मैं आपको यहाँ पे शेयर कर दूंगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो इस skin care routine में मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगी जो कि मैं वंस अ वीक यूज़ करती हूँ, that is a peel off. तो मैं मिनिमलिस्टिक का A H A, P H A and B H A peel off use करती हूँ। This is poly beta and alpha hydroxy acid, और जिसका अल्फा हाइड्रोक्सी 25% है, beta is two percent and poly is five percent. तो ये आप ज़रूर शामिल कर सकते हैं। इससे कई हद तक जो हमारी स्किन है वो रिपेयर होती है। आपको जो हाइपर पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है ना, झाइयाँ पड़ने लग जाती है और एजिंग फाइन लाइंस दिखने लग जाते हैं, तो वो सारी चीज़ों को ये हेल्प करेगा रिड्यूस करने में, कम करने में, और टाइम से पहले नहीं होगा। तो ये चीज़ भी मैंने ऐड करी है। आपने देखा ज़्यादातर जो मैंने प्रोडक्ट्स मिलाया है वो मिनिमलिस्टिक के है, तो ये बहुत ही ट्रस्टेड प्रोडक्ट है। साथ ही साथ इसमें ये भी है कि ये इसमें कोई भी फ्रेगनेंस नहीं है, सिलिकॉन नहीं है, पैराबिन नहीं है और एसेंशियल ऑयल नहीं है, कोई डाई नहीं है एंड सल्फेट नहीं है। तो ये सारे जो जितने भी मिनिमलिस्टिक के प्रोडक्ट्स हैं उनमें ये सारी चीज़ें नहीं हैं और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देते हैं। इनके रिव्यूज़ भी काफ़ी अच्छे हैं और मैंने खुद भी यूज़ किया है तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स दिखे इसलिए। तो ये सारी चीज़ें जो स्किन केयर प्रोडक्ट है वे वो मैं रिकमेंड करूँगी कि अगर आप थर्टी क्रॉस कर चुके हैं तो स्टार्ट कर सकते हैं। और सारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो डर्मेटोलॉजिस्ट टेस्टेड है, सेफ़ हैं। और अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूँगी कि थोड़ा पैच टेस्ट कर ले, फिर उसके बाद यूज़ करें। और एक दो दिन आप इसे लगा के देखिए, अगर आपको किसी भी तरीके का इरिटेशन या कुछ और प्रॉब्लम स्किन पे रैशेस दिख रहे हैं तो स्टॉप, इसको यूज़ करना बिल्कुल बंद कर दीजिएगा, मत यूज़ करिएगा, क्योंकि समटाइम्स कुछ चीज़ें कुछ स्किन्स पे यूज़ नहीं कर सकते अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है।
तो ये ओवरऑल प्रोडक्ट है जो आजकल मेरा current favourite skin care routine बन चुका है। फ़िलहाल ये जितने सारे प्रोडक्ट्स हैं ये मैं अमेज़ोन से ही परचेस करती हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और प्राइस भी आपको सबको बता दिया है। तो फटाफट आप अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं और अपने स्किन को और भी ज़्यादा सुंदर बना सकते हैं। टाइम रहता है, अगर आप अपनी स्किन केयर करेंगे ना तो डेफिनेटली आपको रिजल्ट्स दिखेगा, है ना। तो चलिए ये सारे प्रोडक्ट्स मैं रख देती हूँ और आप देखिए आगे का diet plan.
चलिए जी, अब बारी आती है मिड मॉर्निंग स्नैक की। तो मिड मॉर्निंग स्नैक में मैंने लिया था वाटरमेलन। तो अभी वाटरमेलन जस्ट सीज़न स्टार्ट ही हुआ है, तो ये दिखने में थोड़े से लाइट दिख रहे कलर में, रेड नहीं दिख रहा है, लेकिन काफ़ी मीठे थे। और मुझे वाटरमेलन बहुत पसंद है, बहुत ज़्यादा फ्रूट्स में बहुत ज़्यादा पसंद है। मैंगो के बाद वाटरमेलन ही पसंद है। तो ये वाटरमेलन मैंने अच्छे से खा लिया था। और लंच के पहले अगर आप थोड़े से मिड मॉर्निंग स्नैकिंग वगैरह कर लेते हैं ना, तो आपका लंच भी पोर्शन कंट्रोल हो जाता है। लंच में बना दिया था मैंने फटाफट राजमा। राजमा एक्चुअली मैंने अपने हस्बैंड के टिफ़िन में रखा था, तो राजमा मेरे पास बना हुआ रखा था। मैंने राइस चढ़ाया, पापड़ को रोस्ट कर लिया, तो हमारा जो लंच है वो भी तैयार हो गया था। और अगेन मैं आपको यही बोलूँगी, हर मील में प्रोटीन ज़रूर ऐड करिए, चाहे थोड़ा बहुत दाल के फॉर्म में, सोया के फॉर्म में, पनीर के फॉर्म में ऐड कर सकते हैं। देन उसके बाद आपकी स्वीट क्रेविंग्स को ख़त्म करने के लिए ऑल टाइम फेवरेट हमारे डेट्स हैं। तो दो डेट्स काफ़ी है, काफ़ी मीठे होते हैं, इससे आपकी जो स्वीट टूथ है वो सेटिस्फाइड हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने दो जो डेट्स है वो खाए थे। देन उसके बाद मैं गई थी थोड़ा इवनिंग वॉक में। आजकल थोड़े से केसेस कम हो गए हैं तो हम अपने सोसाइटी में ही थोड़ा वॉक करने जाते हैं। मेरा बेटा उस टाइम उसका प्ले टाइम रहता है, वो खेल लेता है और मैं थोड़े से मतलब तीन हज़ार के करीब स्टेप्स पूरे कर लेती हूँ अपने। तो हमें ऑलमोस्ट पूरे दिन में आठ से दस हज़ार के स्टेप्स पूरे कर लेते हैं ना, तो आप कभी भी फैटी नहीं होंगे। अगर आपने ये हैबिट डाल ली ना, रेगुलर कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी weightloss जर्नी में। तो अगर आपने ऐसे हैबिट डाल ली ना तो फैट आपके आसपास घूमेगा भी नहीं। अब उसके बाद मैं आपके साथ बहुत अच्छी सी डिनर की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। Again this is protein pack. तो मैं यहाँ पे बनाऊँगी चना सैलड, थोड़ा डिफरेंट स्टाइल में। तो ये मैंने चने को बॉईल करके रख लिया था। इसमें ऐड करेंगे कुकुम्बर, अनियन, टोमेटोज़, जो भी वेजिटेबल्स आप प्रेफर करते हैं, कॉर्न, कैरेट्स वगैरह डाल सकते हैं। और इनको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें स्पेशल चीज़ क्या है, हम इसमें इसके लिए बनाएंगे ड्रेसिंग। तो ड्रेसिंग के लिए मैंने खूब सारा धनिया, गार्लिक, मिर्ची, आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, नमक और दो चम्मच दही डाल दिया। तो काइंड ऑफ चटनी बोल सकते हैं। हम ये ड्रेसिंग तैयार कर लेंगे और जब आप इसमें मिक्स करके इसको खाएंगे ना, बहुत अच्छा सा फ्लेवर आने वाला है। एक डिफरेंट स्टाइल का एक चना सैलड बन जाएगा आपका।
आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं। फिर ये जो हमने चटनी और ड्रेसिंग तैयार करी वो हम अपने चने में डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी ड्रेसिंग करेंगे। ड्रेसिंग जो ड्रेसिंग सॉरी सीजनिंग करेंगे। सीजनिंग जो रहेगी वो आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग रहेगी, जैसे कि चाट मसाला डाल लिया, ब्लैक सॉल्ट डाल लिया और थोड़े से काली मिर्च डाली। आप चाहे तो इटालियन सीजनिंग भी कर सकते हैं इसमें, उसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। मैंने थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल लिए, स्पाइस आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और सबको अच्छे से टॉस कर लेना है, मिक्स कर लेना है। अब मैं ये डिनर में ले रही थी इसलिए मैंने लेमन जूस को अवॉइड किया, अदरवाइज़ आप लंच में या ब्रेकफास्ट में ले रहे हो तो आप इसमें लेमन जूस भी डाल सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगता है गाइस, मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूँगी, एक बार ज़रूर इस तरीके से बना के ट्राई करना और मुझे कॉमेंट में बताना कि कैसे लगे आपको ये चना सैलड। तो बस इतने जो क्वांटिटी मैं आपको दिखा रही हूँ, इतने क्वांटिटी में मैं अपना डिनर कर लिया था। डिनर मेरा आठ बजे के पहले हो जाता है और उसके बाद बेड टाइम जो आपका डिटॉक्स वाटर या जो भी वाटर पीते हैं आप वो बना सकते हैं। मेरे को दूध सूट नहीं करता इसलिए मैंने दूध को अभी निकाल दिया अपने diet plan से, अदरवाइज़ आप हल्दी वाला दूध भी आधा कप पी सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अजवाइन वाटर बना लिया था, वो पी लिया था। ये था मेरा ओवरऑल का diet plan जो कि अभी मेरे लिए करंट चल रहा है इस सीज़न का। अब धीरे धीरे समर्स आएंगे तो इसके हिसाब से हम थोड़ा बहुत चेंजेस लाएंगे, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी जल्दी ही। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सब अपना ख्याल रखिए और अगर आपको skin care routine मेरा पसंद आया तो मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye, take care, love you all.